सदर थाने के तहत seminary hills road CPWD building स्थित क्वार्टर में सिलेंडर की गैस भड़कने से दर्दनाक हादसा हो गया। इस हादसे में 12 वर्षीय बालक कुलदीप राजपूत की बुरी तरह झुलसने से मौत हो गई, जबकि बालक की 60 वर्षीय नानी सुषमा कश्यप भी गंभीर जख्मी हुई हैं। सोमवार की दोपहर डेढ़ बजे हुई इस घटना से इलाके में गम का माहौल है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार दिवाली का त्योहार होने से क्वार्टर नंबर 18 निवासी कुलदीप की नानी सुषमा कश्यप और मामी आराधना कश्यप नीचे गैस चूल्हा और सिलेंडर रखकर चिवड़ा तैयार कर रही थी। यह देखकर 12 वर्षीय कुलदीप भी चूल्हे के पास आकर बैठ गया। कुछ देर के लिए कुलदीप की मामी आराधना अपने बेटे को बाथरूम लेकर चली गई। इसी दौरान कुलदीप ने गैस सिलेंडर के रेगुलेटर से पाइप खींचना शुरू किया। उसके खींचते ही रेगुलेटर से पाइप निकल गया। उसके बाद गैस सीधे कुलदीप की दिशा में होकर पूरे कमरे में फैल गई, लेकिन चूल्हा शुरू होने से गैस भड़क गई, जिससे कुलदीप का शरीर बुरी तरह झुलस गया। उसे आग की चपेट में देखकर नानी ने हाथ से बुझाने का प्रयास किया। इस प्रयास में उनके हाथ भी बुरी तरह झुलस गए। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस और दमकल वाहन भी घटनास्थल पर पहुंच गए। सदर के थानेदार विनोद चौधरी, एपीआई गुरनुले मोटे और प्रमोद दिघोरे ने घटनास्थल पर पहुंचकर तत्काल जख्मियों को उपचार के लिए अस्पताल रवाना किया, जहां डॉक्टरों ने जांच के बाद कुलदीप को मृत घोषित कर दिया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पांसी, BCN news, nagpur.